हेलो गाइज़, मैं अपूर्वा और मेरे किचन में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। मैं बनाऊंगी बहुत ही टेस्टी सा पनीर फ्राई जो आप सबको बहुत पसंद आएगा। इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी। पहले हम फ्रेश दही लेंगे एक बाउल, दो चम्मच बेसन लेंगे, चम्मच मेल्टेड मक्खन लेंगे, स्वाद के अनुसार नमक लेंगे, आधी छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर लेंगे, थोड़ा हल्दी पाउडर लेंगे, आधी छोटी चम्मच के करीब धनिया पाउडर लेंगे, आधी छोटी चम्मच गरम मसाला लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिला लेंगे। एक छोटी चम्मच अमचूर पाउडर डालेंगे और इसे भी हम मिक्स कर लेंगे। हम लेंगे 250 ग्राम पनीर जो मैंने स्क्वायर शेप में कट कर लिया है। आप किसी भी शेप में कट कर सकते हैं। और अभी हम सारे पनीर को अच्छे से बेसन से कोटेड कर लेंगे। सारा पनीर अच्छे से कोटेड हो गया है, आप देख सकते हैं। और अभी हम एक चम्मच चाट मसाला डालेंगे, अच्छे से मिला लेंगे। और अब हम इसे 10 मिनट के लिए ऐसे ही रख देंगे ताकि बेसन की अच्छी सी कोटिंग हो जाए। गैस पर हमने एक पैन चढ़ा दिया है और अभी इसमें हम डालेंगे दो चम्मच बटर। बटर थोड़ा मेल्ट हो गया है और अभी हम इसमें डाल देंगे कटे हुए प्याज। प्याज को हमने इस तरह से कट किया है, आप देख सकते हैं। अब हम इसको ट्रांसपेरेंट होने तक फ्राई करेंगे। प्याज ट्रांसपेरेंट हो गए हैं और अभी हम इसमें डाल देंगे हरी शिमला मिर्ची। साथ ही हम डालेंगे लाल वाली शिमला मिर्ची। साथ ही हम डालेंगे येलो शिमला मिर्ची। ये देखने में कलरफुल लगे और इसे हम थोड़ा फ्राई कर लेंगे। ये थोड़ा फ्राई हो गया है और अभी हम इसमें डालेंगे दो कटे हुए टमाटर, जिसके बीज हमने निकाल दिए थे, और इसे भी थोड़ा फ्राई कर लेंगे। इन सबको हमें ज़्यादा कुक नहीं करना है, सिर्फ पाँच मिनट के लिए हम इसे फ्राई करेंगे। सभी अच्छे से फ्राई हो गया है और अभी हम गैस की फ्लेम कर देंगे बंद। इसे एक प्लेट में ट्रांसफ़र कर लेंगे। इसे गैस पर एक पैन चढ़ाएंगे और अभी हम इसमें डाल देंगे बटर। बटर मेल्ट होने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पनीर जो हमने बेसन से कोटिंग की थी। सभी पीसेज को हम अलग-अलग करके रखेंगे। सभी पनीर के पीसेज को हमने पैन में रख दिया है और अभी हम इन्हें उलट-पुलट करते हुए चारों तरफ से फ्राई कर लेंगे अच्छे से। पनीर ऑलमोस्ट फ्राई हो गया है और अभी हम डाल देंगे इसमें फ्राई किए हुए शिमला मिर्ची, टमाटर और प्याज।
अभी हम इसमें थोड़ा नमक ऐड कर देंगे। नमक हमने पहले भी पनीर में डाला हुआ है। और अभी हम ऐड करेंगे थोड़ी काली मिर्ची पाउडर और थोड़ी चिली फ्लेक्स भी ऐड कर देंगे। आधी छोटे चम्मच के करीब चाट मसाला ऐड करेंगे। सभी चीज़ों को स्लाइडली मिक्स कर लेंगे। फ्राई हमारा बनकर तैयार है। गैस की फ्लेम हम कर देंगे बंद। अभी हम सर्व करेंगे एक सर्विसिंग प्लेट में। टेस्टी सा पनीर फ्राई हमारा बनकर तैयार है। एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से जैसे मैंने बनाया है। सबको ये पनीर फ्राई बहुत पसंद आएगा। पनीर फ्राई को एंजॉय करेंगे कटी हुई प्याज, नींबू और ग्रीन चटनी के साथ। रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। बेल आइकन का बटन ऑल पर सेट कर दीजिए ताकि मेरा जो भी नया वीडियो आएगा वो सबसे पहले आप तक पहुँचे। Thank you watching for my video.